हलो दोस्तों डाउटनेट पर आपका स्वागत है अब आप फिजिक्स कमेश्टी मायत के साथ साथ अपने बायलोजी के भी डाउट को किलियर कर पाओगे वो भी डाउटनेट के साथ इसके लिए आपको करना क्या है इस डाउटनेट नामक आपकी लिंक नीचे डिस्क्रिप् जैसे ही आप फोटो खीचेंगे तो इसके बाद आपको वहीं कुष्चन प्राउट कर देना द्यान रहें आपको कुश्चन नंबर तक नहीं आना चाहिए अविक उस्चन आपको क्रब करना ऐसे इसके बादिस प्लिक करते हो तो आपको जो से हैंडिू आ और गो हाई गाइज आज मैं आपको इंगलिस का पेपर जो 2020 में आया हुआ था 316 जड़ जड़ इसे पूरा explain करके बताऊंगा कि किस प्रकास से आप 2021 में अगर preparation करना चाहते हैं तो आप इसे करेंगे और अथवा जो है 2020 में आपने दिया है तो क्या आपकी आप पेपर आया था या इससे सरल पेपर आया था यह मुझे आप कमेंट करके बता दीजिएगा सबसे पहली बात मैं आपको बता दूं कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया तो subscribe कर लिजिए क्योंकि आपको पता है हम quality वीडियो के साथ साथ एक्जाम तक याद करने की ताकत भी आपको एक बात बता देना चाहता हूं यहां पर आपको तीन गंटे का पंदरे मिनट का समय होता है इसको आपकी कॉपी में बहुत अच्छे से फ्लिप करना होता है इसके बाद यहां पर मैं एक बात किलियर कर दूं यहां पर देखिए लिखा हुआ है फस्ट पंदर मिनट आर अलाउटेड मतलब कि यह अलाउटेड दा कंडिडेट तू रीड दा कोश्चन पेपर मतलब यह कह रहा है कि पंद्रे मिनुट जो आपको दिये जाते हैं वो कोश्चन पेपर को पढ़ने के लिए दिये जाते हैं ठीक है इसक बाद यहां पे कुछ टार्माइन करडिशन दी गई हैं जिन्हें आपको बहुत अच्छे से रीड कर लेना है आप मैं सीड़े सीदे बात करता हूं कि क्या आता है तो सेक्शन ए में दोस्तों देखिए आता है इक्स्प्रेंड बिद रिफरेंस टूदा कांटेक्स एनी वन फालोइंग कुश्चन तो एनी वन का मतलब बहुत है कि यहां पर दो दिये गए हैं दो दिये गए और भी तो इन में से आपको किसी एक कर रिफरेंस रिफरेंस का मतलब होता संदर्व इसके बाद यहां पर कांटेक्स मतलब प्रसंग और एक्स्प्लानेशन मतलब ब्याख्या अगर आपने इस चेप्टर को पया इस ही उसे लिख देना होता है इसका एक्स्प्लानेशन मतलब इसकी ब्याख्या करनी होती है में इंग्लिस में तो इसके लिए हमें दो कुश्चन देखने को मिल जाते हैं इसमें से आपको एक करना होता है ठीक है अब देखिए यहां पर क्या है दूसरे कुश्चन की बात सब्सक्राइब करें किसी कुछन स्यूंक फिर्ट्य से एक को साथord में करते हैं 30-40-year-old दो आप लीग देते हैं इसका ऐगा आपको 4 मिल जाएंगे तीस्रे कुछन की बात करें यहां पर क्अद ज्यादा समय नहीं लगता अगर आप से पदैंब हुआ है आपको वही वही कुश्चं देहने को मिलते हैं को नया कुश्चं देखने को नहीं मिलता इसमें आप सांसर जो किony आटेक्स लिया गया है यह वाला आप कर सकते हैं वाल i s आपको क्या क्या है कि बहुत अच्छा है आठ अंक मिल जाएंगे 75 लिखने के फिर इसको मैं बत करूँ एंसर एनी टू अब यहां पर देखिए दो कुशन्स आपको करने हैं जिसमें से आपको तीन कुशन्स दिये गए हैं इसे दोनों कुशन्स चार चार अंक के होंगे तो से लेकिन कुशन्स को अगर आपने पड़ा हैं साइट स्टौरी साथ स्टौरी में संकु संकू यह संकू वाले हर साल पूचा जाता हैं तो यह देखें अगर साठ इस वीडियो का मकसद था कि मैं इससे आपको फेपर को दिखा सकूँ ना कि मैं English का कोई टीचर नहीं हूं ना मैं इसे साफ़ करने बैठा था बट मैं इसे आपको दिखाने के लिए अब यहाँ पर मैं आपको बात करूं तो यहाँ पर पोईट्री पोईट्री से आपका क्या है कि एक दिया जाता है इस्टैनजा इसमें से भी आपको reference context दो दिये जाते हैं तो इन में से आपको एक करना होता है देखिए यहां पर लिए हुआ है anyone reference explanation और context तीन हो यहां पर करने होते हैं फिर इसके बाद मैं बात कर दूँ साथमें question की तो साथमें question पर क्या होता है आपको central idea लिखना होता है क्या लिखना होत यहां पर साथ जो होते हैं आपके यह होते हैं आग जी मोरन यह तो इन में से क्या है आग जी मोरन एक वास्ट्राफी यह जो आपके साथ होते हैं साथ के सातों में से आपको किसी एक की definition देखिए लिखा हो write the definition of anyone following figure figure of speech जो होते हैं आपके साथ होते हैं साथ में से आपको कि स्कूनितने करना होते है you can do exchangeや विए अब section B की बात करें तो यहां पर Rightर कुशन दिया गया है यहां पर देख सकते हैं लिख अभला यहां चेंज करना होता है भूत ही आसान होता है इसके बाद B number govern की बात करें हम किसके नवे के B numbers question की तो इसमें किसी anyone यहीं एकको आपको directed within bracket यहीं ब्रैकेट में जो दिया गया है उसी तरह से आपको change कर देना होता किसी एक को देखें यहां पर कहแ रहा हैं into a simple sentence यह जो sentence है इसको आपको simple में बना देना है यह फिर into a complex यह sentence को आपको complex में बना देना जो आपको आ रहा हूं उसी में से आपको एक को कर देना इसके बाद ट्रांसफार्म एनी वन आफ दा फॉलोईंग से इनसे डाइरेक्ट वीदिन दा ब्रैकेट अभी यह भी कहरा है ब्रैकेट के अंसार इन में से किसी एक एनीवन यह को यहां पे लिखा हुआ है तो इसको आप पैसि में बना दीजिए यह पिर यह जो कुशन दिया गए इसको आप सिंपल में बना दीजिए इस के रहा है करेक्ट एनी टू आफ दा following sentences तो इन वे से कुछ जह सेंटेंस ऐा मैं को सही करना है अप कहां गल्ती हैं यह आप को पकलनी है यह बहुत अच्छा कुश्चन होता है यह आपको बाद में इंडिय एरफोर्स नहीं भी में भी बहुत क् access काम आती दस्वे कोश्चन की बात करें तो यहां पो यहां पे पांच तो आप करेंगे तो प्रतेक एक एक मार्क का आपको दे दिये जाएंगे अब्भी नंबर में कह रहा है दसमें की बी में कह रहा है राइट इंटो नाइम यहाँ पर आपको इंटो नाइम आफ दा फॉलॉइंग वर्ड जितने व ही यहाँ पर कोश्चन दिये गहे हैं अब यहां पर यहां पर आपको तीनों के लिखना पदेगा फिर यहां पर नीचे वर्ड दिये गए इनके आपको साइनोनाइम देना है इसका बाद कहा रहा है सब्टिट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् इनको आपको पैसे दिए जाता है जिसको अपको इंगलिस में ट्रांसलेट करना होता है यह बहुत ही अच्छा और यह आपर रहें उन आपर क्या beliefs खुख कर दिए जाता है इसमें ते चाहे है इसमों आपको टू नर्ड यह था बड़ देत कर दो यह हंत छे आपको कbreak कर दी का मार्किक फिक्ष्ट धियेगा यहां पर आपको चार मार्क दिये जाएंगे तो यह पूरा समरी है यहां पर देखिए अब हम बात करें इस कुश्चन की अथ्वा वाले की ने तो हमने कर लिया तो यहां पर क्या है राइट समरी आफ दा फालोइंग पैसे इन एबाउट सिस्टी वर्ड तो इस सिस्टी वर् अब यहां पर क्या इसे इन में से किसी एक का ऐसे आपको लिखनाए वहिए एक सुवीस वर्ड में यह बहुत अच्छा कुश्य हैं लुद्ए है अब यहां पर दो लान विस्टे लिश्ट में को मेसज कराना होता है इसका वार्ड करत कारहा है राइड अन एसे और की वे इसके बात यहाँपे आपको फालोइंग पाईसर केयरफुली यहाँपे आपको एकthinking पाईसर क congregation दिया होता है इसके आपको यहाँपे last question देखने को मिल जाते हैं to इसे भी आपको करना होता है यह था कुछ English का पेपर जो मैंने बताया वीड्यो तो लांग हो गया तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर